नमस्कार, chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। मान लीजिए कि अगर आप internet पर ब्राउजिंग करते हैं और उस ब्राउजिंग से अगर आपको मॉनेटरी प्रॉफिट होता है तो ये आपको अच्छा लगेगा या बुरा लगेगा? ऑब्वियस है ये आपको अच्छा लगेगा। इतना ही नहीं, यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करने की बात तो दूर, अगर आप यूट्यूब जैसे किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पर आप जाते हो और वहाँ पर अगर आप वीडियो को देखते हैं तो वहाँ उस वीडियो को देखने से भी अगर आपको मॉनेटरी प्रॉफिट हो तो ये भी अच्छी बात होगी। तो जो मैंने अभी बात कही, क्या यह संभव है? तो यह संभव है। कैसे संभव है? संभव है web 3.0 में। क्या होता है web 3.0? इसको समझने के लिए पहले यह जरूरी है कि हम समझें वेब 1.0 और web 2.0 को। वेब 1.0 का मतलब है वर्ल्ड वाइड वेब या internet, जिसका आविष्कार 1989 में किया गया। यह 1993 से पॉपुलर हुआ। वेब 1.0 में स्टैटिक वेब पेज होते थे, जहां यूजर्स वेबसाइट पे जाते थे और जो इंफॉर्मेशन दिए गए हैं उन्हें कलेक्ट करते थे। पर यूजर्स ना तो कंटेंट क्रिएट कर सकते थे, ना ही पोस्ट रिव्यू कर सकते थे। मतलब internet और यूजर्स के बीच कोई इंटरेक्शन नहीं होता था। वेब 1.0 का समय 1992 से 2004 तक रहा। इसके बाद दौर शुरू हुआ web 2.0 का, जो अब तक चल रहा है। वेब 1.0 एवं web 2.0 के बीच सबसे बड़ा अंतर यह है कि web 2.0 में internet एवं यूजर्स के बीच इंटरेक्शन होता है। Web 2.0 में यूजर्स कंटेंट बना सकता है, फोटो या वीडियो अपलोड कर सकता है। इन सब का सबसे बड़ा उदाहरण है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। परंतु web 2.0 से संबंधित कुछ कंसर्न भी हैं। अब यूजर्स केवल कंज्यूमर ही नहीं बल्कि प्रोडक्ट भी है। यहां मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि वेब 1.0 में एक यूजर कंज्यूमर था, लेकिन Web 2.0 आने के बाद यूजर्स कंज्यूमर नहीं बल्कि एक प्रोडक्ट भी है। जो डेटा यूजर क्रिएट करता है उसका मालिक वह कंपनी होती है जहां डेटा को अपलोड या पोस्ट किया जाता है, जैसे फेसबुक, यूट्यूब। ये तो बात यह है कि आप अपने डेटा के मालिक नहीं हैं, बल्कि आपके डेटा का इस्तेमाल कोई और करता है। वेबसाइट के इस 2.0 जनरेशन में डेटा प्राइवेसी, डेटा सिक्योरिटी एवं डेटा के एब्यूज का मामला भी है।
सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़ी कंपनियां यूजर्स से जुड़ी जानकारियां, जैसे कि उनकी पसंद, उनकी नापसंद, जो किसी भी क्षेत्र से संबंधित हो सकती है, अलग-अलग संगठनों को बेचती हैं। यही कारण है कि दो अलग-अलग व्यक्तियों के फेसबुक, यूट्यूब पर आने वाले एडवर्टीजमेंट अलग-अलग होते हैं, क्योंकि ये एडवर्टीजमेंट लोगों के डेटा पर तैयार प्रोफाइल पर आधारित होते हैं। अब बात करते हैं वेब 3 या web 3.0 की। Web 3.0 का मेन फीचर है डिसेंट्रलाइज्ड और फेयर internet, जहां यूजर अपने डेटा को खुद कंट्रोल करते हैं। इसको ऐसे समझते हैं कि आज अगर एक सेलर को अपना सामान बेचना है और एक ग्राहक को कोई सामान खरीदना है, तो बेचने खरीदने के कई माध्यमों में से एक माध्यम है ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म, जैसे कि अमेजन, ईबे, जहां सेलर बायर दोनों को रजिस्ट्रेशन करना होता है। ये ई कॉमर्स पोर्टल हर एक खरीद बिक्री को रेगुलेट करते हैं। Web 3.0 इस तरह के प्लेटफॉर्म को हटाता है और सीधे खरीदने वाले और बेचने वाले को जोड़ता है। मतलब विक्रेता और ग्राहक दोनों का ऑथेंटिकेशन ब्लॉकचेन technology द्वारा होता है, जहां परमानेंटली रिकॉर्ड बना रहेगा। मतलब ये कि एक बार अगर आपने उसमें डेटा फीड कर दिया तो वह डेटा डिलीट नहीं हो सकता। वहीं क्रोम का एक विकल्प है, नाम है ब्रेव ब्राउजर, जहां ब्राउजिंग करने पर टोकन मिलता है। 24/7 एक्टिव रहने वाले Web 3.0 में यूजर्स की पहचान गुप्त रहेगी, क्योंकि यहां हर एक यूजर्स की अपनी एक क्रिप्टो आईडी रहेगी, मतलब कोडिफाइड आइडेंटिटी। कुल मिलाकर Web 3.0 एक डिसेंट्रलाइज ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें होने वाली सभी एक्टिविटी को इससे जुड़े हुए सभी लोग देख सकते हैं। यह एक पारदर्शी व्यवस्था है जिसमें लोगों की प्राइवेसी सुरक्षित रहती है। ब्लॉकचेन तकनीक पर आधारित Web 3.0 को किसी सेंट्रल अथॉरिटी से ऑथेंटिकेट करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये जानकारी थी Web 3.0 से संबंधित। इसके साथ ही इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए ताकि नई-नई जानकारियां हम आपके समक्ष प्रस्तुत करते रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.